Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ करेले की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको भी karela पसंद नहीं है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इस तरह से बनाया हुआ karela कड़वा नहीं लगता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करें। तो यहाँ पे हाफ के जी karela लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर ले काटने से पहले। यहाँ अब बारीक बारीक कटिंग करेंगे। बीच से हम कट करके देख लेंगे कि karela ख़राब तो नहीं अंदर से। तो यहाँ पे इस तरह से चेक करके फिर से वापस से बारीक बारीक इसकी कटिंग कर लेंगे। सारे करेले को हमने कटिंग करके रख लिया है। अब इसको अभी एक साइड में रख देंगे। अब इसमें मिक्स करेंगे दो आलू, इसे भी हमने अच्छे से छील लिया है। अब इसकी भी बारीक बारीक कटिंग करेंगे। जिस टाइप से हमने फ्रेंच फ्राई बनाने के लिए किया था उसी टाइप से हम बारीक बारीक बिल्कुल कटिंग करके रेडी करेंगे। ये देखिए इस तरह से बीच बीच में कट लगाकर फिर दोबारा से इस तरह से कटिंग करना है। ना ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा मोटा, इस तरह से इस मीडियम साइज़ में इसकी कटिंग करना है। तो यहाँ पे देखिए आलू को कट करने के बाद हम इसे दो पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और पानी अलग रखें। तो यहाँ पे आलू वॉश करके रख लिया है और एक साथ ही साथ एक प्याज ले लिया है, उसे भी बारीक काट लिया है। दो हरी मिर्च है, ये ऑप्शनल है, इसे बीच में इस तरह से कट कर लें। अब हम karela को फ्राई करेंगे। उसके लिए Gas on करें, एक पैन रखें। पैन में यहाँ पे आप कोई भी कुकिंग Oil ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार Spoon Oil लिया है। Oil गर्म होने पे कटा हुआ karela ऐड कर दें। अब इसे अच्छे से मिक्स करें। गैस का फ्लेम हाई ही रहेगा। इसे बीच बीच में मिक्स करते रहेंगे ताकि karela है वो जले ना। और हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पे देखिए karela का कलर चेंज हो चुका है। Karela को गोल्डन ब्राउन होने तक है। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो गया karela. और इस स्टेज तक आने पे है पाँच मिनट लगा है। Karela तो आधा पक चुका है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे काटा हुआ पोटैटोस। इसे अच्छे से मिक्स करें। हर दो तीन मिनट बाद इसे मिक्स करते रहें ताकि जो karela और आलू है वो तले से ना लगे। अगर इस तरह से karela आप भी बनाएंगे तो आपको भी karela बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। तो इस तरह से ज़रूर बनाइए एक बार।
अब यहाँ पे देखिए karela के साथ में हमने आलू को भी फ्राई कर लिया है, दो तीन से तीन मिनट के लिए फ्राई किया है। अब उसके बाद हम कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसको भी मिक्स करते हुए लगातार चलाएँगे दो से तीन मिनट के लिए ताकि जो प्याज है वो भी अच्छे से पक जाए। प्याज को हमने ऐड कर दिया है, उसके बाद अच्छे से मिक्स कर दें और यहाँ पे हम ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अनुसार नमक। नमक ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर दें और गैस को हम सिम कर देंगे। लो फ्लेम पे ढक कर पकाएँगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए गैस लो करके हमने ढक करके रख दिया है। अब इसको हम दो मिनट बाद ढक्कन हटा करके एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि जो karela है वो जले ना। ढक्कन हटाकर बीच बीच में मिक्स करते रहें ताकि जो karela है वो चिपके ना। मिक्स करने के बाद हम दोबारा से एक मिनट के लिए ढक्कन ढककर पकने देंगे। तो अभी देखिए एक मिनट बाद अब ढक्कन हटा करके हम एक बार अच्छे से मिक्स करके चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे जो आलू और karela है वो पका है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पून की सहायता से एकदम आलू मैश हो रहा है, इसका मतलब कि आलू जो है वो पक कर के रेडी है। तो यहाँ पे देखिए karela और आलू है वो पक कर के रेडी है। इसे पकने में टोटल पंद्रह मिनट लगा है। अब कलर के लिए हम इसमें वन फोर्थ Spoon Haldi पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हल्दी भी पक जाए। तो एक मिनट के लिए हल्दी को भी पका लेंगे साथ में मिक्स करके। तो देखिए यहाँ पे karela और आलू की भुजिया बन करके रेडी है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं रोटी और पराठे के साथ। भुजिया के साथ रोटी और पराठा सर्व करेंगे। उसके लिए मैंने आटा लगा करके रख दिया था। बीस मिनट हो चुका है। अब इसकी हम छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ करके रोटी बना लेंगे। अगर आपकी भी शिकायत होती है कि रोटी बनाते समय नहीं फूलता है तो इस टिप्स को ज़रूर अपनाइए। सबसे पहले अगर रोटी बनाना हो तो आटा को लगा करके कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए आटा लगाकर ढक करके रख दे ताकि आटा है वो अच्छे से फॉर्मेट हो जाए। या फिर अगर आपको जल्दी रोटी बनाना है तो आटा लगाते समय हम आटे को हल्का गुनगुना पानी से आटा लगा करके रेडी करेंगे और उसको पाँच मिनट के लिए ढक कर रख दें। इससे क्या होगा कि आटा एकदम सॉफ्ट होगा और रोटियाँ एकदम फुली फुली बनेंगी। तो यहाँ पे देखिए रोटी बेल करके हमने तवे पे रख दिया है, एक तरफ पक चुका है, दूसरी तरफ पलट दें। अब बिल्कुल तवे पे पकाना नहीं है, अब इसको हम तवे से हटा करके एकदम डायरेक्टली गैस पे सेक लेंगे। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल कितना इजी तरीके से रोटी है वो एकदम फूल चुका है। पलट कर दूसरी तरफ से भी हल्का सेक लेंगे। तो यहाँ पे देखिए रोटी बन करके एकदम रेडी है, दो मिनट भी नहीं लगे हैं सिकने में।
अगर आपको पराठे भी बनाने हों तो रोटी के साथ पराठे भी बना सकते हैं। उसके लिए रोटी जैसी लोइयाँ लेंगे और रोटी बेल करके तैयार करें। रोटी बेलने के बाद उस पर हल्का Oil लगा लेंगे। Oil लगाने के बाद इसे इस तरह से हाफ़ फोल्ड करें। हाफ़ फोल्ड करने के बाद भी हल्का सा उस पर Oil ग्रीस करें। Oil लगाने से ये होगा कि पराठे बिल्कुल फुली फुली और नरम बनेंगी। तो इस तरह से हम इसकी दो बार फोल्ड कर देंगे। अब इस पर सूखा आटा लगा करके बेल लें। ये देखिए इस तरह से किनारे अच्छे से बिल्कुल दबा देना है ताकि पराठे बेलते समय आ, उसका शेप अलग ना हो। पराठे बेलने के लिए अब इसको हम सूखा आटा में डिप कर लेंगे और रोटी की तरह बेलन चलाते हुए पराठे को भी बेल लेंगे एकदम पतला। और पराठा जितना पतला होता है उतना ही क्रिस्प बनता है। तो यहाँ पे देखिए पराठे बेल करके तैयार कर लिया है। इसे अब हम तवे पे रखेंगे, एक साइड से पकने दें। एक साइड से पक चुका है तो अब दूसरी तरफ़ पलट दें। अब यहाँ पे देखिए दूसरी साइड से भी पक चुका है तो जैसे कि आप देख सकते हैं पराठा जो है वो अपने आप ही फूल रहा है। अब यहाँ पे देखिए एक तरफ़ से पक चुका है, अब इस पर हम ऊपर से Oil ग्रीस करेंगे। तो इस पर थोड़ा थोड़ा Oil लगा लेते हैं। Oil लगाने के बाद दूसरी तरफ़ पलट देंगे और दूसरी तरफ़ भी अच्छे से Oil लगा लें। यहाँ पे आप Oil के जगह पे घी या बटर भी लगा सकते हैं। तो Oil लगाने के बाद दोनों तरह से अच्छा क्रिस्पी होने तक इसे सेंक लें। तब देखिए कितना अच्छा कलर आया है और एकदम करारे करारे पराठे बन कर के रेडी है। तो यहाँ पे देखिए रोटी, पराठा और करेले की भुजिया बन कर के रेडी है। अब इसे हम नाश्ते में गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए और आपकी रेसिपी कैसी बनी है ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें और ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करें। Thank you for watching video. तब तक सेफ़ रहिए, सुरक्षित रहिए।